नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। प्यारे मित्रों, सभी भावी अध्यापक अध्यापिकाओं का welcome, अभिनंदन है टीचर्स फैमिली शिक्षकों के परिवार Jaiswal Coaching Center पर, पावर्ड बाय शिक्षा ही प्रकाश है। दोस्तों आज बात करने वाले हैं बाल विकास शिक्षा शास्त्र के प्रैक्टिस सेट नंबर 18 की बात करेंगे। जी हाँ, 17 प्रैक्टिस सेट अभी तक हमने कंप्लीट कर लिया है, यानी 500 प्लस क्वेश्चन दोस्तों हम कंप्लीट कर लिए हैं आपके बाल विकास, चाइल्ड डेवलपमेंट pedagogy, शिक्षा मनोविज्ञान, फिजिकोलॉजी, बाल मनोविज्ञान, हर एक क्वेश्चन हर एक कंसेप्ट का यहाँ पे कंबाइंड किया गया है, क्योंकि हमारा जो टारगेट है सीडीपी में 30 में 30 लाना और सिलेक्शन का रास्ता आसान करना। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। 30 महत्वपूर्ण क्वेश्चनों का यह प्रैक्टिस सेट रहेगा और कल के जो दोस्तों प्रैक्टिस सेट था उसका हम पहले मॉक क्वेश्चन देखेंगे। जैसा आपको पता है कि प्रत्येक प्रैक्टिस सेट का अंतिम प्रश्न हमारा मॉक क्वेश्चन होता है। तो कल का पिछले प्रैक्टिस सेट का मॉक क्वेश्चन था कि मूल्यांकन का उद्देश्य है बच्चे को उत्तीर्ण और अनुत्तीर्ण घोषित करना, बच्चा क्या सीखा है यह जानना या बच्चे की सीखने में आई कठिनाइयों को जानना, यह उपयुक्त सभी हो जाएगा। तो आपका कमेंट क्या कहता है, सभी प्यारे मित्र कमेंट करेंगे। मूल्यांकन का उद्देश्य होता है, देखिए राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, उपयुक्त सभी होगा। बच्चे को उत्तीर्ण और अनुत्तीर्ण घोषित करना यह भी एक मूल्यांकन का उद्देश्य होता है कि बच्चे कितने, ठीक है, कितना बच्चा सीखा है और उसका उत्तीर्ण हुआ है कि अनुत्तीर्ण नहीं हुआ है, यही तो मूल्यांकन होता है। हमारा रिजल्ट आएगा, आप लोग जितना अच्छा पढ़ेंगे तो आप लोग उत्तीर्ण होंगे, आपका सिलेक्शन होगा, ठीक है। थोड़ा कम कहीं ना कहीं अगर कुछ चूक हो जाती तो थोड़ा बहुत अनुत्तीर्ण हो जाते हैं, ठीक है, तो फिर से ट्राई करते हैं। तो बच्चा क्या सीखा ये इसके जानने के लिए भी आपका मूल्यांकन किया जाता है। बच्चे के सीखने में आई कठिनाइयों का जानना भी मूल्यांकन है, ठीक है। ये, ये सारी चीज़ें आपकी हो जाएंगी, मूल्यांकन का उद्देश्य हो जाता है। अब देखते हैं दोस्तों पहला प्रश्न। जी हाँ, इस सेशन का, इस प्रैक्टिस सेट का पहला प्रश्न है, सभी प्यारे मित्र कमेंट कीजिएगा। दोस्तों अध्यापन के समय अध्यापक को निम्नलिखित में से किसका सर्वाधिक ध्यान रखना चाहिए? आप सभी लोग भावी अध्यापक अध्यापिकाएं हैं, शिक्षक बंधु, जवाब की नियुक्त होगी। आप कक्षा में जाएंगे तो जब आप अध्यापन का कार्य कर रहे होंगे तो आपको जो है किसका सर्वाधिक ध्यान रखना चाहिए? विषय वस्तु का रखना चाहिए, विद्यार्थियों की आयु का, व्यक्तित्व विभिन्न भिन्नता का, या विद्यार्थियों की पारिवारिक पृष्ठभूमि का। आप एक शिक्षक की भूमिका निभा रहे हैं, शिक्षिका की भूमिका, ठीक है, आप एक अध्यापन के समय अध्यापक अध्यापिका की भूमिका निभा रहे हैं, तो आपके लिए जो सर्वाधिक ध्यान हो, होना चाहिए वह होना चाहिए व्यक्तित्व क्या है, भिन्नता का होना चाहिए, क्योंकि आपकी कक्षा में सभी प्रकार के जो है बच्चे, ठीक है, होंगे, कोई नहीं कि सभी हाई लेवल के होंगे, हर एक बच्चे हर टाइप के होते हैं। अब देखते हैं दोस्तों दूसरा प्रश्न कि वर्तमान स्कीमा में कुछ ग्रहण करने का कार्य करता है, आपका आत्मसातीकरण करता है, समायोजन करता है, स्कीमा करता है या अवस्था करती है। तो वर्तमान स्कीमा में कुछ ग्रहण करने का जो कार्य करता है वह दोस्तों हमारी क्या कहलाती है, वह आत्मसात्मीकरण कहलाता है। जो आत्मसात्मीकरण होता है, ठीक है, यह वर्तमान इसका वर्तमान स्कीमा में कुछ ग्रहण करने का कार्य करता है। अगला प्रश्न है, तीसरा प्रश्न है। I hope सभी प्यारे मित्र वीडियो को लाइक अवश्य कर लेंगे। वीडियो अंत तक देखें दोस्तों, हर एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होता है जैसा आपको पता है, क्योंकि हमें नहीं पता है किस टाइप का कौन सा क्वेश्चन आ जाए, इसलिए हर एक क्वेश्चन अपने आप में इंपॉर्टेंट होता है। ठीक है दोस्तों, अपने सिलेक्शन के लिए पढ़िए, अपने आप के लिए पढ़िए, अपने लिए पढ़िए। ठीक है दोस्तों, आप देखते हैं तीसरा प्रश्न। बच्चों के बौद्धिक विकास के चार अलग चरणों को निम्न में से किसके द्वारा पहचाना गया है? स्किनर, जीन पियाजे जी, कोहलबर्ग या एरिक्सन की बात करेंगे। सभी प्यारे मित्र जानते हैं, समझते हैं, जब भी हम जीन पियाजे जी की बात करते हैं, जी हाँ, जब भी हम जीन पियाजे जी की बात करते हैं तो पहली अवस्था दोस्तों हमारी कौन सी होती है? जीरो से दो वर्ष वाली संवेदी गामक अवस्था होती है। ठीक है, जन्म से लेकर जो जो दो वर्ष तक रहता है। फिर होता है पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, दो से आपकी सात वर्ष रहती है, सात से ग्यारह वर्ष मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, और फिर होता है दोस्तों आपका चौथी जो अवस्था ग्यारह से लेकर पंद्रह वर्ष या अगले तक जो होती है वह हमारी कहलाती है औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था कहलाती है या अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था कहलाती है। तो I hope सभी लोग जानते हैं जीन पियाजे जी हो जाएंगे, जिन्होंने बौद्धिक विकास को चार अलग चरणों को, ठीक है, विभाजित किया है, द्वारा पहचाना गया है। चौथा प्रश्न दोस्तों, सभी प्यारे मित्र कमेंट करेंगे अंत में आप लोगों का स्कोर इस सेशन में तीस में से कितना है। दोस्तों अधिगम का क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत द्वारा दिया गया, आपके पावलोव द्वारा, स्किनर द्वारा, टॉलमैन के द्वारा या थॉर्नडाइक के द्वारा। तो एक चीज आपको ध्यान रखना है, क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत। क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत जब भी पूछा जाए तो आपको एक ही नाम रटना है, वह दोस्तों है स्किनर की बात करेंगे। जी हाँ, क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया था? तो आपके स्किनर के द्वारा दिया गया था। पांचवा प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है कि मानसिक स्वास्थ्य और में घनिष्ठ संबंध है। जी हाँ, जैसे माँ और बच्चे में घनिष्ठता संबंध होती है, जी हाँ, माँ और बच्चे में घनिष्ठ संबंध होता है, वैसे ही मानसिक स्वास्थ्य और किसमें घनिष्ठ संबंध होगा? अभिवृत्ति स्वी-, स्वीकार्यता का, बचने का या समायोजन का हो जाएगा। तो आपका क्या कमेंट है दोस्तों? मानसिक स्वास्थ्य और समायोजन में घनिष्ठ संबंध होता है। जी हाँ, जैसे माँ और बच्चे में संबंध होता है, ठीक है, जैसे कंसेप्ट और pedagogy में संबंध होता है मैथ्स के प-, ठीक है, आपके पता है पंद्रह प्रश्न मैथ्स के कंसेप्ट के आते हैं, पंद्रह प्रश्न pedagogy के आते हैं, तैयारी दोनों की करनी चाहिए। उसी प्रकार मानसिक स्वास्थ्य और समायोजन में घनिष्ठ संबंध होता है। छठवां प्रश्न दोस्तों आपकी स्क्रीन पर है कि किसी दूसरी वस्तु की अपेक्षा एक वस्तु पर चेतना पर चेतना का केंद्रीकरण करना यह केंद्रीकरण अवधान है, यह कथन किसका है? सभी प्यारे मित्र कमेंट करेंगे। कथन, स्टेटमेंट एक से दो प्रश्न जरूर आता है और इसमें कोई लॉजिकल ट्रिक काम नहीं करता है, आपको जब पता होगा तभी आप सही कर पाएंगे। तो किसी दूसरी वस्तु की अपेक्षा एक वस्तु पर चेतना का केंद्रीकरण अवधान है, यह कथन किसका हो जाएगा? तो यह कथन दोस्तों हम कहेंगे डम्बल का हो जाएगा। किसका होगा? पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न दोस्तों, हम बात करेंगे हावर्ड गार्डनर का बहुभुज सिद्धांत सुझाता है। क्या आपने हावर्ड गार्डनर का बहुभुज सिद्धांत डिटेल के साथ पढ़ा है? नहीं पढ़ा तो एक बार वीडियो को अंत तक देखिए और चैनल को जरूर विजिट कीजिएगा। दोस्तों, हावर्ड गार्डनर का बहुभुज सिद्धांत क्या सुझाता है कि हर बच्चे को प्रत्येक विषय आठ भिन्न तरीकों से पढ़ाया जाना चाहिए ताकि सभी बुद्धियां विकसित हो। या बुद्धि को केवल बुद्धिलब्ध परीक्षा से ही निर्धारित किया जा सकता है। दोस्तों, यह हम कह सकते हैं कि शिक्षक को चाहिए कि विषय वस्तु का वैकल्पिक विधियों से पढ़ाने के लिए बहुबुद्धियों को एक रूपरेखा के तरह ग्रहण करे। यह क्षमता भाग्य है और एक अवधि के भीतर नहीं बदलती है। तो दोस्तों, जो हमारा हावर्ड गार्डनर का बहुबुद्ध सिद्धांत है वह हमें यह सुझाता है कि शिक्षक को चाहिए कि विषय वस्तु का वैकल्पिक विधियों से पढ़ाने के लिए बहुबुद्धियों को एक रूपरेखा की तरह ग्रहण करे। तो according to questions right option number C हो जाएगा। अगला प्रश्न है प्यारे मित्रों, सभी प्यारे मित्र कमेंट करेंगे। दोस्तों, अधिगम निर्योग्यता का कारण क्या होता है? अधिगम निर्योग्यता, अब आप लोग समझ रहे हैं, अधिगम यानी होता है सीखना, हमेशा सीखना चाहिए। मैं दोस्तों आप लोगों से सीखता हूँ, ठीक है, आप लोगों से मैं सीखता हूँ, आप लोगों का सहयोग मिलता है, फीडबैक मिलता है, ऐसे ही सहयोग फीडबैक देते रहिए। तो अधिगम लर्निंग हमेशा सीखना चाहिए दोस्तों, लाइफ में सीखना ही सब कुछ है। तो अधिगम निर्योग्यता का कारण क्या हो सकता है? सांस्कृतिक भिन्नता होगी, ठीक है, साथियों द्वारा प्रदर्शित उदासीनता, शिक्षक की अभिक्षमता, या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों अधिगम, अधिगम में निर्योग्यता जो होती है, कहते हैं ना निर्योग्यता है, तो अधिगम में निर्योग्यता का कारण होता है साथियों द्वारा प्रदर्शित उदासीनता। जी हाँ, अधिगम निर्योग्यता का कारण क्या हो सकता है? इन ऑप्शनों में से साथियों द्वारा प्रदर्शित उदासीनता यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा अकॉर्डिंग टू क्वेश्चंस। अगला प्रश्न है प्यारे मित्रों, विशेष रूप से जरूरतमंद बच्चों की शिक्षा का प्रबंधन होना चाहिए। जो विशेष रूप से बच्चे होते हैं, विशेष रूप से जरूरतमंद बच्चों का आपकी नियुक्त होगी, आप कक्षा में अध्यापक अध्यापिका बनेंगे, शिक्षक बनेंगे। आप ये बताइए, आपके बच्चे में कुछ ऐसे हैं कक्षा में जो विशेष जरूरतमंद है, विशेष रूप से जरूरत चाहिए उनको, ठीक है। तो इस प्रकार के बच्चों के शिक्षा का प्रबंधन कैसे करेंगे आप लोग? क्या आप दूसरों बच्चों के, दूसरे समान बच्चों के साथ करेंगे? विशेष विद्यालयों में विशेष बच्चों के लिए विकसित विधियों द्वारा करेंगे, विशेष विद्यालयों में करेंगे, या विशेष विद्यालयों में विशेष शिक्षक द्वारा करेंगे? अब आपका कमेंट, आपका फीडबैक क्या कहता है? आपका जो फीडबैक है वह लाजवाब है दोस्तों कि दूसरे समान बच्चों के साथ ही शिक्षा का प्रबंधन होना चाहिए। अगला प्रश्न है दोस्तों, बात करेंगे टेंथ नंबर क्वेश्चन की कि निम्नलिखित में से कौन सा एक बुद्धिमान युवा बच्चे का संकेत नहीं है? आप सभी लोग बुद्धिजीवी हैं, बुद्धिमान युवा हैं। जी हाँ दोस्तों, आप सभी लोग बुद्धिमान युवा हैं। आप ये बताइए, बुद्धिमान युवा बच्चे का संकेत नहीं है। वह बच्चा जो एक अमूर्त ढंग से सोचता है, वह बच्चा जो अपने आप को एक नए माहौल में समायोजित कर सकता है, या वह बच्चा जिसमें लंबे निबंध रटने की क्षमता है, या वह बच्चा जिसमें धारा प्रवाह और उचित से संवाद करने की क्षमता है। दोस्तों एक बुद्धिमान युवा बच्चे का संकेत क्या नहीं हो सकता है? तो आप सभी लोग जानते हैं कि एक बच्चा जो अमूर्त ढंग से सोचता है यह बुद्धिमान युवा बच्चे का संकेत है। वह बच्चा जो अपने आप को एक नए माहौल में समायोजित कर सकता है, जैसे आपकी नियुक्ति होती है, आप किसी, ठीक है, ग्रामीण या गांव के इलाके में शिक्षक बनेंगे तो आप उस माहौल में समायोजित कर लेंगे, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, एक बुद्धिमान युवा के लिए या बच्चे के लिए संकेत होता है। किसी, ए, उसके पापा जी का कहीं और ट्रांसफ़र हो गया, ठीक है, मान लीजिए आप जॉब में है, ठीक है, किसी कंपनी में है, तो बच्चा क्या फिर अदर स्कूल में जाता है। जब अदर स्कूल में जाएगा तो फिर उसे समायोजित करना पड़ता है एक नए माहौल में। तो ये क्या कहलाते हैं, बुद्धिमान बच्चा युवा का संकेत कहलाता है कि ये बच्चा कैसा है, बुद्धिमान, ये बुद्धिजीवी बच्चा है। वह बच्चा जिसमें धारा प्रवाह और उचित रूप से संवाद करने की क्षमता हो, ये भी सही बात है। लेकिन वह बच्चा जिसमें लंबे निबंध रटने की क्षमता है, ये बुद्धिमान युवा बच्चे का संकेत नहीं होगा। According to questions right option number C हो जाएगा। अब देखते हैं दोस्तों अगला प्रश्न, सभी प्यारे मित्र कमेंट करेंगे। कौन सी जगह है जहां बच्चे के संज्ञानात्मक विकास को अच्छी तरह से परिभाषित किया जा सकता है? जी हाँ दोस्तों, ऐसा जगह बताइए दोस्तों, ऐसा स्थान बताइए जहां बच्चे के संज्ञानात्मक विकास को अच्छी तरह से परिभाषित किया जा सकता है। क्या वह जगह सभागार है, क्या वह घर है, या खेल का मैदान है दोस्तों, या विद्यालय और कक्षा का वातावरण होगा? तो ऐसी जगह, ऐसा स्थान दोस्तों वह आपका विद्यालय और कक्षा का वातावरण होगा जहां बच्चे के संज्ञानात्मक विकास को अच्छी तरह से परिभाषित किया जा सकता है। अगला प्रश्न है प्यारे मित्रों, निम्न में से क्या मानव विकास की एक विशेषता है? आपको यह बताना है, मानव विकास की एक विशेषता बताना है कि इसकी प्रकृति गुणात्मक होती है, इसकी प्रकृति मात्रात्मक होती है, इसकी प्रकृति, इसकी जो प्रकृति है वह मात्रात्मक और गुणात्मक दोनों रूप में होती है, या अथाह है, सागर है। जी हाँ, तो मानव विकास की भी विशेषता है कि इसकी प्रकृति मात्रात्मक रूप में भी होती है और गुणात्मक रूप में भी होती है। तो सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं दोस्तों, समस्या के अर्थ को जानने की योग्यता वातावरण के दोषों, कमियां, रिक्तियों के प्रति सजगता ही विशेषता है। प्रतिभाशाली बालकों की विशेषता है, सामान्य बालकों की विशेषता है, सृजनशील बालकों की विशेषता है, या इनमें से कोई नहीं। तो समस्या के अर्थ को जानने की योग्यता वातावरण के दोषों, कमियों, रिक्तियों के प्रति सजगता की विशेषता क्या कहलाती है? यह दोस्तों राइट ऑप्शन हो जाएगा। सभी लोग कमेंट करेंगे, यह कहलाएगी सृजनशील बालकों की। क्या कहलाएगा दोस्तों? जी हाँ, समस्या के अर्थ को जानने की योग्यता वातावरण के दोषों, कमियों, रिक्तियों के प्रति सजगता की विशेषता यह सृजनशील बालक की कहलाएगी। अगला प्रश्न देखेंगे, 14 नंबर क्वेश्चन आपका क्या कह रहा है, सभी प्यारे मित्र कमेंट करेंगे। दोस्तों विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को पढ़ाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी का आपकी व्यू रखना अधिक उपयुक्त होगा? अधिकतम बच्चों को सम्मिलित करते हुए कक्षा में चर्चा का निर्देशित करना या चर्चा निर्देशन करना, विद्यार्थियों को सम्मिलित करते हुए अध्यापक द्वारा निर्देशन या सहकारी अधिगम द्वारा पीयर ट्यूटरिंग यानी सहपाठियों द्वारा अनुरक्षण या अध्यापन के लिए योग्यता आधारित समूहीकरण। तो विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को पढ़ने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी व्यूह रचना अधिक उपयुक्त होती है? सहकारी अधिगम तथा पीयर आपका जो ट्यूटरिंग है या सहपाठियों द्वारा अनुरक्षण ही यहाँ पर व्यू रखना अधिक उपयुक्त हो जाएगा। अगला प्रश्न है प्यारे मित्रों, क्या पूछा जा रहा है कि एक कॉलेज जाने वाली लड़की ने फर्श पर कोट फेंकने की आदत डाल ली। आप लोग भी ने आप लोग याद कीजिए अपने बचपन का, जब आप स्कूल या कॉलेज जाते थे तो आपने कोई ऐसी क्रिया करते थे, विद्यालय जाकर आते थे तो क्या क्रिया करते थे, आप ध्यान कीजिए अपने आप में, ठीक है। तो उसी प्रकार एक कॉलेज की लड़की है जाने वाली, जो लड़की ने फर्श पर कोट फेंकने की आदत डाल ली। डेली कॉलेज जाती आएगी तो कोट उतारेगी और फर्श पर फेंक देती है। तो लड़की की माँ ने उसे कहा कि कमरे से बाहर जाओ और कोट को खूंटी पर टांगो। तो लड़की अगली बार घर में प्रवेश करती है तो कोट को हाथ पर रखकर अलमारी की तरफ जाकर कोट को खूंटी पर टांग देती है। यह उदाहरण होगा। अब देखिए ध्यानपूर्वक एक स्टोरी कहानी इसी टाइप के प्रश्न पूछे जाएंगे, ठीक है। अब आपकी समझ यहाँ पे बताएगी आपका, ठीक है। आप लोग ज्ञानी हैं, सर्वज्ञ हैं। jaiswal sir सभी को, आप सभी का नमन करते हैं दोस्तों। जी हाँ, तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? यह उदाहरण श्रृंखलागत अधिगम का होगा, उद्दीपन अनुक्रिया अधिगम होगा, प्रत्यय अधिगम का हो जाएगा या उपयुक्त सभी हो जाएगा। आपका कमेंट क्या कहता है कि कोई कॉलेज जाने वाली लड़की फर्श पर फेंक देती है, आदत डाल लेती है, लेकिन एक दिन उसकी माँ कहती है कि बाहर जाओ और कोट में को खूंटी में टांग कर ही आना। तो लड़की जब अगली बार कॉलेज जाती है तो वह प्रवेश करती है जब घर में, तो कोट को हाथ में रखकर अलमारी की तरफ जाकर उसे कोट को खूंटी पर ही टांगती है। यह उदाहरण श्रृंखलागत अधिगम का कहला जाएगा। जी हाँ दोस्तों, अगला प्रश्न है, विद्यालय क्षेत्र में रचनात्मक निर्धारकों को जानने के लिए इनमें कौन सा उपागम नहीं होगा? जो विद्यालय क्षेत्र में रचनात्मक निर्धारक को जानने के लिए कौन सा उपागम नहीं होगा? वार्तालाप कौशल, बहुविकल्पी प्रश्न, परियोजना कार्य या मौखिक प्रश्न हो जाएगा। आपको ओपिनियन, आपका फीडबैक क्या कहता है, सभी प्यारे मित्र कमेंट करेंगे। सभी मित्रों को जय हिंद, इंकलाब जिंदाबाद। एनर्जी डाउन नहीं करना है, एनर्जी बरकरार रहेगी तो सिलेक्शन का रास्ता भी बरकरार रहेगा। तो विद्यालय क्षेत्र में रचनात्मक निर्धारकों को जानने के लिए जो उपागम नहीं होगा वह होगा बहुविकल्पी प्रश्न, बाकी वार्तालाप कौशल, परियोजना कार्य, मौखिक प्रश्न, ये तीनों रचनात्मक निर्धारकों को जानने के लिए उपागम हैं, लेकिन बहुविकल्पी प्रश्न नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे रचनात्मक निर्धारक का जानना है। ठीक है दोस्तों, अब देखते हैं अगला प्रश्न।
नैदानिक परीक्षा का मुख्य उद्देश्य क्या होता है कि कक्षा में प्रदर्शन के दौरान सामान्यतः कमजोर क्षेत्र में चिन्हित करना या उपचारात्मक कार्यक्रम की विशेष प्रगति की आवश्यकता या अकादमिक कठिनाइयों के कारण का पता लगाना या छात्र की कठिनाइयों के कारण पता लगाना। तो नैदानिक परीक्षा का जो मुख्य उद्देश्य होता है वह क्या होता है दोस्तों, सभी प्यारे मित्र कमेंट करेंगे। जी हाँ, सभी प्यारे मित्र कमेंट करेंगे जिनका सपना है अध्यापक अध्यापिका बनना, शिक्षक बनना, सभी का welcome, अभिनंदन है। jaiswal sir सभी का स्वागत करते हैं। तो नैदानिक परीक्षा का जो मुख्य उद्देश्य होता है वह अकादमिक कठिनाइयों के कारण पता लगाना होता है। अगला प्रश्न है प्यारे मित्रों, 18 नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। सभी प्यारे मित्र फीडबैक करेंगे, कमेंट करेंगे। दोस्तों, अधिगम निर्योग्यता का लक्षण क्या होता है? भागने की प्रवृत्ति होना, अशांत ऊर्जावान एवं विध्वंसक होना, अवधान संबंधी बाधा या विकार, अभिप्रेरणा का भाव। देखिए ऐसा क्वेश्चन हम एक कर चुके हैं, अधिगम निर्योग्यता का लक्षण है। अधिगम निर्योग्यता से क्वेश्चन जरूर आता है, ठीक है दोस्तों। तो अधिगम निर्योग्यता से हम एक क्वेश्चन पहले भी कर चुके हैं। अब इस क्वेश्चन में पूछा गया कि अधिगम निर्योग्यता का लक्षण पूछा गया है कि जो अधिगम निर्योग्यता होती है बच्चों में पढ़ने में, उसका लक्षण यह है कि भागने की प्रवृत्ति होना। बालक जब कक्षा से भाग जाएगा तो अधिगम यानी कि निर्योग्यता होगी, सीख नहीं पाएगा। या शांत ऊर्जावान एवं विध्वंसक होगा, बच्चा शांत पूर्वक है, ऊर्जावान विध्वंसक है, ठीक है, विद्रोह लड़ाई झगड़ा करता रहता है, इसमें ये आपका अधिगम निर्योग्यता का लक्षण होगा। या अवधान संबंधी बाधा या विकार हो जाएगा या अभिप्रेरणा का भाव हो जाएगा। अब बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लॉजिकल क्वेश्चन है। अब आपका कमेंट क्या कहता है, आपका एक्सपीरियंस क्या कहता है दोस्तों कि अधिगम निर्योग्यता का जो लक्षण होगा इसमें अवधान संबंधी बाधा या विकार हो जाएगा, तो राइट ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि अधिगम को प्रभावित करने वाला व्यक्तिगत कारक बताइए दोस्तों। अधिगम को प्रभावित करने वाला व्यक्तिगत कारक संचार के साधन, समवयस्क समूह हो जाएगा, अध्यापक हो जाएगा या परिपक्वता एवं आयु हो जाएगा। अब आप सभी लोग कमेंट करेंगे। अधिगम को प्रभावित करने वाला व्यक्तिगत कारक बताना है। कारक तो बहुत हैं, लेकिन आपको वही कारक बताना है जो प्रश्न पूछा गया है। व्यक्तिगत कारक की बात करेंगे तो राइट ऑप्शन हो जाएगा परिपक्वता एवं आयु होगा। अधिगम को प्रभावित करने वाला जो व्यक्तिगत कारक है वह परिपक्वता और आयु होगी, क्योंकि व्यक्तिगत में उसकी क्या परिपक्वता है, उसने क्या सीखा है, यह व्यक्तिगत कारक होता है। आयु भी उसकी व्यक्तिगत होती है। तो व्यक्तिगत कारक अधिगम को प्रभावित करने वाला परिपक्वता एवं आयु हो जाएगा। और अगला प्रश्न है दोस्तों कि एक विकलांग बच्चा पहली बार विद्यालय आता है तो उसको शिक्षक को क्या करना चाहिए? आप भावी अध्यापक अध्यापिकाएं हैं, शिक्षक बंधु, आपकी जब नियुक्त होगी आप अध्यापक अध्यापिका शिक्षक बनेंगे और आप ऐसा देखते हैं, फेस करेंगे कि आप में कक्षा में एक बच्चा है, एक विकलांग बच्चा पहली बार जब विद्यालय आता है तो आप लोग क्या करेंगे?
उसकी विकलांगता के अनुसार उसे एक विशेष स्कूल से भेज देना चाहिए या अन्य छात्रों से उसे दूर रखना चाहिए। सहयोगी योजना विकसित करने के लिए बच्चे के माता-पिता के साथ चर्चा करनी चाहिए दोस्तों, या प्रवेश परीक्षा का संचालन करना चाहिए। अब आप क्या करेंगे? आपकी शिक्षक और शिक्षिका में नियुक्ति होती है, आप अध्यापक अध्यापिका बनते हैं, एक विकलांग बच्चा पहली बार विद्यालय आता है तो आप लोग क्या करेंगे? आप लोग सहयोगी योजना विकसित करने के लिए बच्चे के माता-पिता के साथ चर्चा करनी चाहिए, सहयोगी योजना विकसित करने के लिए। सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है प्यारे मित्रों, कक्षा शिक्षण के समूह गतिविधि का मुख्य उद्देश्य क्या होता है? कक्षा शिक्षण के समूह गतिविधि का, ये भी ध्यान दीजिए, क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट। तो क्वेश्चन आपने समझ लिया तो समझ लिए आपका आंसर भी ठीक है, बिल्कुल धका धक आएगा। जी हाँ, बिल्कुल धका धक आएगा। अगर कक्षा शिक्षण में समूह विधि का मुख्य उद्देश्य पूछा जाएगा तो आपका कमेंट क्या आएगा कि शिक्षक पर काम का बोझ कम करना, या बच्चों को अधिगम में सबसे ज़्यादा भाग लेने के लिए प्रेरित करना, या अवधारणा को प्रभावी ढंग से स्पष्ट करना, या छात्रों को स्वतंत्रता प्रदान करना। तो कक्षा शिक्षण के समूह गतिविधि का जो मुख्य उद्देश्य होता है वह होता है बच्चों को अधिगम में सबसे ज़्यादा भाग लेने के लिए प्रेरित करना। अगला प्रश्न है, आवश्यकता का पदानुक्रम सिद्धांत द्वारा प्रतिपादित किया गया था वाटसन, मैस्लो, कोहलर, पावलोव। तो आवश्यकता का पदानुक्रम सिद्धांत द्वारा प्रतिपादित किया गया था, किसके द्वारा किया गया था? सभी प्यारे मित्र कमेंट करेंगे। आवश्यकता का पदानुक्रम सिद्धांत किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? तो राइट ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों, हम मैस्लो की बात करेंगे। आवश्यकता, ये भी प्रश्न आए, आवश्यकता और पदानुक्रम, ये दो चीजें पूछा जाए। आवश्यकता का पदानुक्रम सिद्धांत आपके मैस्लो द्वारा प्रतिपादित किया गया था। दोस्तों अगर आपने टेलीग्राम ग्रुप, टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम पर अगर इंस्टॉल किया है आपने ऐप तो उस पर जरूर सर्च करें Jaiswal coaching centre notes PDF file प्राप्त करने के लिए, क्योंकि राष्ट्र हित में शिक्षा की बात करते हैं। लिंक भी आपको सबसे नीचे दे दी गई है। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आप इंस्टाग्राम पर हैं और jaiswal sir अपनी family teachers family Jaiswal coaching centre को इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया तो ज़रूर फॉलो करें। वहाँ पर क्वेश्चन, पीडीएफ फाइल, मटेरियल, ठीक है, जो भी होगा, और वहाँ पे jaiswal sir से आप लोग डायरेक्टली मैसेज, चैट, जो भी प्रॉब्लम हो कर सकते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, औसत बुद्धि वाले बालकों की बुद्धि लब्ध के बीच होनी चाहिए। अब देखिए औसत बुद्धि वाले बालक की बुद्धि लब्ध पूछा गया है, ठीक है, 50 से 60, 70 से 80, 90 से 100, 110 से 30। देखिए जो आपका औसत बुद्धि, देखिए बुद्धि से एक प्रश्न जरूर आना है, 1 से 2 से 3 प्रश्न आ सकते हैं आपके, 1 से लेके 3 प्रश्न आपके बुद्धि से पूछे जाएंगे। और बुद्धि से जैसे ही कंसेप्ट क्लियर होगा हम पार्ट वाइज लाएंगे और बुद्धि का बेहतरीन लाजवाब, ठीक है, हर एक चैप्टर क्लियर करेंगे। जी हाँ, औसत बुद्धि वाले बालकों की बुद्धिलब्ध हमारी जो होती है वह, वह हमारी 90 से 100 कहलाएगी, यानी तीसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। और बात करें 70 से 80 में, तो 70 से 80 में क्या होता है, तीक्ष्ण बुद्धि कहला जाती है।
अब देखते हैं दोस्तों अगला प्रश्न, सतत और व्यापक मूल्यांकन पर बल देता है। सतत और व्यापक मूल्यांकन पर बल देता है, बोर्ड परीक्षा की आवश्यकता पर बल देता है, सीखने की सुनिश्चित करने के लिए व्यापक स्केल पर नियंत्रण परीक्षण पर बल देता है, सीखने को किस प्रकार अवलोकित रिकॉर्ड और सुधार किया जाए इस पर बल देता है, या शिक्षण के साथ परीक्षाओं का सामंजस्य पर बल देता है। तो जो आपका सतत और व्यापक मूल्यांकन है दोस्तों ये किस पर बल देता है? तो सीखने को किस प्रकार अवलोकित और रिकॉर्ड और सुधारा जाए इस पर बल देता है। तो सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं दोस्तों, निम्न में से कौन सा वंशानुक्रम का नियम नहीं है? देखिए वंशा वंशानुक्रम के नियम भी होते हैं, जैसे आपका समानता का नियम हो गया, भिन्नता का नियम हो गया, प्रत्यागमन का नियम हो गया, ये हमारे क्या कहलाएंगे? वंशानुक्रम के नियम कहलाएंगे। लेकिन अभिप्रेरणा दोस्तों यह हमारा वंशानुक्रम का नियम नहीं कहलाएगा। जी हाँ, तो according to questions right option number C हो जाएगा। अगर यह प्रश्न पूछा जाए कि वंशानुक्रम के नियम है तो समानता का नियम, भिन्नता का नियम और प्रत्यागमन के, ये तीनों हमारे वंशानुक्रम के नियम कहलाएंगे। अब देखते हैं दोस्तों अगला प्रश्न। दोस्तों निम्न से वस्तुनिष्ठ परीक्षणों के गुण के संबंध में कथन दिया गया है। देखिए वस्तुनिष्ठ परीक्षण के गुण के संबंध में कथन है कि इनका अंकन शीघ्रता एवं सुगमता से किया जा सकता है, ये परीक्षकों के व्यक्तिगत प्रभाव से प्रभावित नहीं होते, वस्तुनिष्ठा के कारण ये अधिक विश्वसनीय एवं वैध होते हैं, या उपयुक्त में से कोई नहीं। चार कथन दिया गया है वस्तुनिष्ठ परीक्षण के गुण के संबंध में। अब आपको बताना है कौन कौन सा कूट बताना है, केवल एक सही है, एक दो तीन सही है, केवल चार सही है या दो तीन सही है। तो दोस्तों वस्तुनिष्ठ परीक्षण के गुण के संबंध में देखिए इनका अंकन शीघ्रता और सुगमता से किया जा सकता है। जैसे आप लोग वस्तुनिष्ठ है, कोई क्वेश्चन ए हो गया, ठीक है, और इसके ऑप्शन ए एक दो तीन चार, चार ऑप्शन दे दिए जाएंगे और इसमें ऑप्शन नंबर बी वाला सही, जिन्होंने बी ऑप्शन किया गया है उनका ठीक है। तो वस्तुनिष्ठ परीक्षण के गुण के संबंध ये कि इनका जो अंकन है, मूल्यांकन है, अंकन मतलब इसका आकलन करना शीघ्रता और सुगमता से किया जा सकता है और ये परीक्षकों के व्यक्तिगत प्रभाव से प्रभावित भी नहीं होता है कि आपको कोई कम अंक मिले हैं, मेरी राइटिंग स्किल में काटे गए हैं, तो इसमें क्या होता है, जिसको सही करेगा तो सही मिलेगा, नहीं करेगा तो नहीं मिलेगा, ठीक है। इसी प्रकार वस्तुनिष्ठा के कारण ये अधिक विश्वसनीय एवं वैध भी होते हैं। बिल्कुल सही, विश्वसनीय होता है। अगर हमने ए वाला ऑप्शन सही है, अगर ए हमने किया है तो ए जरूर हमें विश्वास है कि ए ही सही होगा और वैध भी होता है। तो ये तीनों कथन वस्तुनिष्ठ परीक्षा के गुण के संबंध में सही हो जाएंगे, अर्थात बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि तनाव को कम करने के अप्रत्यक्ष ढंग कहलाते हैं। जी हाँ, प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष ये दो चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है। तो तनाव को करना, टेंशन जो होता है हमारे में, टेंशन बहुत ज़्यादा आता है, तो उसको अगर कम करना हो, तनाव को कम करना हो, हम ज़्यादातर क्या करते हैं, मोटिवेशन वीडियो देखते हैं। तो मोटिवेशन में मोरल मोटिवेशन जरूर ज्वाइन करें, ये आपका ही दोस्तों मोटिवेशन चैनल है। तो तनाव को अगर कम करना हो तो अप्रत्यक्ष ढंग से कहलाते हैं समस्या समाधान विधि, र, आपका रक्षात्मक ये यांत्रिका हो जाएगा, व्यक्तिगत विधि हो जाएगी, या इनमें से कोई नहीं। तो तनाव को कम करना है तो अप्रत्यक्ष ढंग क्या कहलाता है? तो वह दोस्तों हमारा रक्षात्मक जो यांत्रिका होती है यह हमारा अप्रत्यक्ष ढंग कहलाता है। ठीक है, रक्षात्मक यांत्रिकता जो होती है हमारा तनाव को कम करना अप्रत्यक्ष ढंग कहला जाएगा। अगला प्रश्न है, सभी प्यारे मित्र कमेंट करेंगे। 28 नंबर क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर है। जी हाँ, लाजवाब प्रश्न है कि बाल मनोविज्ञान का केंद्र बिंदु एक अच्छा शिक्षक होगा, बालक होगा, शिक्षण प्रक्रिया होगा या विद्यालय हो जाएगा। अब आपका कमेंट, आपका फीडबैक क्या कहता है दोस्तों कि बाल मनोविज्ञान का केंद्र बिंदु क्या होता है? तो बाल मनोविज्ञान जब बाल से ही प्रश्न उठता है तो बालक पर ही जाएगा, नहीं बाल मनोविज्ञान का केंद्र बालक ही कहलाएगा। अगला प्रश्न, इसके बाद मॉक क्वेश्चन करेंगे दोस्तों। निम्नलिखित में से कौन सा अधिगम के आकलन को उजागर करता है? जी हाँ, ऐसा बताइए जो अधिगम के आकलन को उजागर करता हो। शिक्षक किसी विद्यार्थी के निष्पादन का आकलन दूसरे निष्पादन की तुलना करता है। शिक्षक विद्यार्थी की चिंतन प्रक्रियाओं पर ध्यान देने के अलावा उनकी अवधारणात्मक समूह का भी आकलन करता है। यह शिक्षक मानक उत्तरों से विद्यार्थियों के उत्तरों की तुलना करके आकलन करता है। दोस्तों, यह राइट ऑप्शन कहेंगे कि शिक्षक पाठ्य पुस्तक में दी गई जानकारी के आधार पर विद्यार्थियों का आकलन करता है। तो अधिगम के आकलन का उजागर कौन करता है? तो दोस्तों राइट ऑप्शन हो जाएगा शिक्षक विद्यार्थियों के चिंतन प्रक्रियाओं पर ध्यान देने के अलावा उनकी अवधारणात्मक समूह का भी आकलन करता है। जब आप शिक्षक बनेंगे तो आप पता चल जाएगा कि आप लोग विद्यार्थी की चिंतन प्रक्रिया पर ध्यान तो रखते ही हैं, इसके अलावा जो उसकी बच्चे की शिक्षार्थी की अवधारणात्मक समूह का भी आप आकलन करते हैं। अब आ गया दोस्तों आपका मॉक क्वेश्चन, जिसका मुझे था इंतजार, वो मॉक क्वेश्चन है दोस्तों तैयार। चलिए सभी लोग कमेंट करेंगे। जी हाँ, मॉक क्वेश्चन आ चुका है कि शिक्षक व्यवहार सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया है? जी हाँ, शिक्षक व्यवहार सिद्धांत का प्रतिपादन A K Mishra, A S S Mathur, D G Ryan या एन तिवारी हो जाएगा। आप सभी प्यारे मित्र कमेंट करेंगे। jaiswal sir सभी का अभिनंदन स्वागत करते हैं और इस मॉक क्वेश्चन का आंसर सभी का रिप्लाई मिलेगा। इस इस मॉक क्वेश्चन का answer next session next practice set में करेंगे। तो दोस्तों ये क्लास कैसी लगी नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और ऐसी ही क्लासेस बेस्ट तैयारी के लिए, सिलेक्शन वाली तैयारी के लिए, सिलेक्शन के साथ टॉप रैंक वाली की तैयारी के लिए चैनल को जरूर विजिट करें। अगर आपने अभी तक भी अपने टीचर्स फैमिली को, शिक्षकों के परिवार को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट क्लास पर दोस्तों। हमेशा हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम साथियों।